बड़े अर्मानों से दुलहन ने अपने हाथों पर पिया के नाम की मेहंदी रचाई थी दूलहा दुलहन के कबूल है कहते ही मुबाग का बाद का दौर शुरू तो हुआ लेकिन चंद घंटों में ही पंडाल में तलाग का सननाटा पसर गया जूता चुराई में 1000 रुपे मांगने के जरासी बात पर ऐसा विवाद हुआ जो बसने से पहले ही ग्रिहस थी को उजाड कर ही खत्म हुआ सभी को अपनी मूछे नीची ना होने की परवाग थी लेकिन तलाग के शोर में किसी को दुलहन के सपने चकना चूर होने की आवाज तक नहीं आई गड़ के एक ताचुराई की रस्म शुरू हो गई जूते चुराने वाली दुलहन की बहनों और सहेलियों ने दूलहे से जूते लोटाने के एवज में 1000 रुपे मांगे तभी दूलहे के एक परिजन ने कहा कि एक तो इतना कम दहिज दिया है उपर से 1000 रुपे मांग रही हो इतने रुपे नहीं दिय जाएंगे इस बात पर वहां मौझूद दुलहन के जीजा ने कड़ाय तराज जटाया तो दूलहे के साथ मौझूद कुछ ही उवकों ने जीजा से अभेद्रता करनी शुरू कर दी देखते ही देखते दोनों पक्षामने सामने आ गए लड़की पक्ष ने दुलहन को विदा करने से साफ इंकार कर दिया लड़का पक्ष ने तेवर दिखाए तो ग्रामीनों के साथ मिलकर लड़की वालों ने दूलहा उसके परिजन और रिष्टेदारों समेत दरजनों बारातियों को चौपाल पर बंधक बना लिया गाउं के प्रदान समेत गणमाहियें लोगों को भी बुला लिया गया कई घंटे तक दोनों पक्षों में वारता का दौर चला लेकिन बिगडी बात बन नहीं पाई निकाह के करीब पांच घंटे बाद देर रात एक बजे शरीया कानून के तहत दोनों को तला करा दिया गया सगाई और शादी के दोरान हुए खाने आदी पर हुए खर्चे की दो बावन लाक रुपे की रकम भी दूलहा पक्ष को अदा करनी पड़ी शहर काजी मौलानावाजी सईयग कसी मुद्दीन का कहना है कि अगर विदाई से पहले लड़की का तलाक हो गया है तो फिर उसे शराई कानून के तहती दत नहीं करनी होगी वहीं पुलिस ने मामले की जानकारी से इंकार किया है बार असोसियेशन के पूर्व अध्यक्ष सुबोध त्यागी सीएस यादव और चौधरी अमरपाल सिनका कहना है कि हाल ही में तीन तलाक के खिलाफ कानून बना है अगर विशेश परिस्थिती में आपसी सहमती से तलाक होता है और माहिला इस संबंद में शिकायत नहीं करती है तो फिर कोई कारेवाही नहीं हो पाएगी